1984 के दंगो पर बोले दिलजीत दोसांच दिलजीत ने कहा 1984 में दंगे नहीं हुआ था नरसंगहार उन्होंने कहा जब लोगों के बीच दो तरफा लड़ाई होती है तो यह दंगा होता है मेरे हिसाब से इसे नरसंगहार कहा जाना चाहिए पूर्फ पीम इंद्रा कांधी की हत्या के बाद शुरू हुए दंगो में तीन हजार से अधिक सिक्खों की मौत हुई थी अजय देवगन के खिलाफ केस दर्ज अजय देवगन और सिधार्थ मलोत्रा अभिनीत फिल्मकार इंद्रकुमार की आने वाली फिल्म थांग गौट के खिलाफ केस दर्ज धार्मिक भावनाओ को ठेस पहुचाने का लगा है आरोग वकील हिमानशु शिवास्तव ने उतरप्रदेश के जौनपुर कोर्ट में धार्मिक भावनाओ को ठेस पहुचाने के लिए केस दर्ज कराया अभिनेता पंकश्त्रपाथी ने अपनी फिल्मों और शो में अभद्र भाशा का इस्तिमाल ना करने का लिया फैसला उन्होंने कहा जी मैंने तैक कर लिया है कि मेरे जो भी किरदार होंगे अती आवश्यक होने पर ही मैं इन्हें रचनात्मक तरह से पेश करूंगा